हम पहुँचे हैं जनपत बुलंद शेर के गाउं खंदुई में जहां हम आपकी मुलाकात कराएंगे संजीब राज़ोराजी से क्योंकि वो अमरीका में रहते हुए आज अपने गाउं पहुचे हैं अपने गाउं के कल्चर से हैं अपने गाउं की उस सपेता से जुड़े हैं और क्या कल्चर है हमारे अमरीका और अमरीका और इंडिया के कल्चर में क्या फरक है क्या बेंपिविन निताय हैं इस सारी बाते होंगी हमारी उनसे झाल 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 मेरे साथ निरंतर बने रही है क्योंकि आज हमारे साथ है न संजीर राज़ोड़ा अब आदी बनना है तो आग से घुजना पड़ेगा एक लिए कामिया बनने के लिए देखो मेहनत करनी पड़ती है जिल्लत सहनी पड़ती है अपमान भी होता है आपका आप गिरते भी हो फे आदमी आगे बढ़ता है तभी हो फाम में कुछ लग सोचते हैं मेरी बेज़ती होगी अब नियुक्ता है इसने मुझे ऐसे बूल देर आपनी कर रहा है ऐसे तो मौक के करोड़ों आते हैं लेकिन इन सब को जो पार कर लेता है वही क्या नामे बनता है जितने बड़े- अब लिए हो सचिन तंदुल को यह पैदा होती थोड़ी बन वहीं अच्छा अमरीका अगर संजीव राजोर नहीं जाते हैं तो क्या करते हैं लक्षरे नहीं जाता है तो यहां पर काम्या भी होता क्योंकि मेरे अंदर वो है मैं फाइटिल इस्टिंक्त है वैं छोड़ता अच्छा पताते हैं कि पिता जी का बड़ा रोल रहा है आप मेरे जो फादर से ना मेरी बहुत अच्छी पॉड्लिंग थी जैसे मेरे फादर कुछ फादर होते हैं ना कि जैसे आप कुछ गलती करने जा रहे हो तो वो आपको पीटते साले मत कर फेल हो जाएगा तो मैं गल होने देते थे होने देते थे मैं किरता तो मैं समझाता था पापा सभी मैं बहुत सारे काम करता था तो पापा मैंसे कहते है तेरा ये काम गलत है प्री मैं साथ ते रहा होने कि ये गलत है तो और वो हमेशा जैसे मैं क्रिकट भी खेलता था और मैं अच्छे नमबर लाता थ तो वो ही ऑल्वेस बिलीवड के मैं कुछ बड़ा काम करूंगा से और फिर वो हुआ भी अच्छा जैसे संजीब राजूरा बने हैं संजीब राजूरा यहां कर पहुंचे हैं तो मस्तर्फ मस्तात्म बच्पन जो है उनका पुरा नटकट रहा है हां जी बहुत नासान नहीं जो दिखाई दे पारें आसानी प्राजूरा ने बहुत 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 जैसे टीनेज में लड़ाई जगड़े नंबर अच्छे ना आने तो यह सब जिंग्स्टर से क्याता हूं कि जो भी जैसे सुसाइटी क्या होती वाई साब जैसे आप टीनेज में कोई गलत काम कर लो जैसे बाज और शेर जी वो तो आसमान की रानी कहते हो उसे जंगल कर आजा जैसे शेर ना तो सबसे ताक्षटर जानवार है तरह है ना बड़ा हाथी की तरह है ना तेज लौंड़ी की तरह है फिर भी जंगल कर आजा है तो इसका एटिटीट उसमें लीडर्शिप है और लीडर्शिप जो चीज है कि एक लीडर किसी हारी फॉज की कैप में चला जाये तो उनने इस्पायर करके बहुत जब्रतर फॉज भी पढ़ा दोता है अना उस्ट है ना कि एक बार क्या हुआ कि इस बहुत जरूरी है बच्चों के लिए एक बार क्या हुआ कि शेरों ने ए जो बकरियां थी जिनका राज़ शेर तो उन्होंने सारे सिर्फी तो आर्मी ऑफ शीप लेड़ बाया लॉएन विल आल्वेज डिफीट एन आर्मी ऑफ लॉएन लेड़ बाया शीप तो जब आपका जो राज़ जो लीडर कायर होता है ना तो पूरी फॉज को कायर बना ज जिए और आप लीडर बहादूर है तो बकरियां भी शेर दो लीडर शेप उसी तर जैसे गाउं में प्रधान कैसे चुना या यह जिए मेरे खांदान का यह मेरे परिवार का इससे मेरे अच्छी संबन है वह उसके टैलेंट में चुना या इसलिए वह जो निकमा परधान ह परिवार को भी पिटवाता है आद देखो भारती जनता ने मोधी को प्राइमिस्टर चुना है ना तो मोधी खुद पिटा ना हिंदुस्तान को पिटेंगे दुनिया में जाके जंडे गाड़े हो तो यहां पर योगी जी है जनता नहीं तो चुना है ना वह जुकते हैं न जानसा लीडर चुनते हो अमेरिका में क्या होता है वहां अमेरिका में जीतिया तो फिर उसकी बीवी खटी हो जाएगे तो यहां यहां फेवरिटी जैनता है और इसी लिए जो टॉप टैलेंट होता है निकम्मी लीडरिशिप के अंदर खिलता नहीं है लोग विदेश क्य होते हैं तो आम इंटेलिजेंट जनता को अपर्टिनिटीज नहीं इसलिए सबसे ज्यादा चेंज गाउं से होना चाहिए फिर प्रधानी के चुनाव आएंगे आप देखना के मेरे परिवार का है मेरे खांदान का मेरे कुर्ट का है उसको चुन लेंगा फिर उस पर मुकदम के साथ वो उड़ता नहीं है जब तुफान आता है वागी पक्सी छुप जाते हैं वो और उचा उड़ता है शेरत अंदियबाद मुखालिफ से ना घबराया है वकाब यह तो चलती है तुझे उचा उड़ाने है और कभी भी यह होता है जो बहादूर लीडर्स होते हैं त देखिए अभी हमारा गाउ में काम था वो बोले यह काम कुई नहीं करा पाया वो तूमत करी है वरना बेजदी हो जाएगा तो जो हार का खौफ है ना जिसे हार का खौफ पढ़ जाता है तो कभी बड़ा आदमी बढ़ा है तो हार से सीखता है कि यार मैं यह पर हार तब हो हपाओ बड़े लोग एक बार हार के बेज देखे की घर बेटीगे जानाओ में बहुत हैं बहुत लंब लंबी फैकेंगे एक बार हार के अपर घर मेरा ऐसा है अगर मैं पीछे लग्यी आंगा हूँ जिसे हो हार कहते हैं मैं उसे टेंपरेर्टी लंडिन् There's an कहता ह an एक competition हारो, उससे सीखो नो क्यों हारा, और तैयार ही करो बड़ी, ऐसी मैं करना है, बड़े-बड़े काम हुए हमारे गाहों में, तो सतर साल में नहीं हो, हमने उखड़े रहें की, और यह बड़े-बड़े लोग नहीं कर पाए, यह मैंने कभी हारना सीखा ही हुए, नहीं सी सीखो, और दुबारा बनाओ, ऐसे बहुत आईएस में जानता हूँ, अभी मिलके आयत हमें लखनाओ में, जिन पर कॉलिज के टाइम में मुकदम हो गए, फेल हो गएते हैं, वो गयारी बार हो गए, लेकिन वो आईपेस में बहुत दोस्त हैं मेरे, तो यह नहीं सोचना च क्या कहना चाहते हैं, आप उन बेटियों की सिक्षा पर हम देखते हैं कि गाउं में जो हाई स्कूल इंटर से जादा नहीं हायर पाते हैं, अभी बाबाब कुए, उनके ने ये क्या कहना चाहते हैं, तो लड़केंगों तो जरू कराएं, क्योंकि जितना भी सोचन होता है लड़कें के साथ, उनी के साथ होता है, जो अपने प्यरूपे निए प्रता है, तो जातर माबाब सोचते हैं, दसवीं बारवीं कराओ, और शादी करते हैं, फिर वो पूरी अच्छा आदमी मिल जा है, ऐसके तो अच्छी जिन्दी कर जाती है, लेकिन बुरा आदमी मिल लड़की पड़ी लिखी है और वो जॉब गड़ सकती है, तो फिर वो उतना उत्पीडन नहीं सही है, वो जाता लड़कियां उत्पीडन सहती है, मार पिटाई भी सहती है, जो उनकी बच्चे हो जाते हैं, चली हमारे साथ यह थे संजीब राजवरा जी जिन्दी उने बत जिससे कि संजीब राजवरा आके स्वम उनसे मिले, यह कहना है संजीब राजवरा जी का, चलिए हम चाहते हैं कि आप हमारे चैनल के सब्स्क्राइब लिंक को शेर जरू करें, जिससे कि जो आज बात हमारी संजीब जी से हुई है, वो आगे जाके उन बच्चों के ने आजीम और सिक्षा ले पारें, नमस्कार और खुदा आफ़ाद।